अयोध्या में भी महँगाई की मार से थाली से गायब टमाटर को लेकर सपा ने अनोखा प्रदर्शन किया। वहीं सपा के पूर्व राज्य मंत्री तेज नारायण पांडे पवन ने सपा कार्यकर्ता के साथ टमाटर की माला पहनकर महँगाई को लेकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। इस दौरान पवन पांडे ने कहा कि बीजेपी की देश व प्रदेश की सरकार आम जनता को ठग रही है। दूसरे दल की सरकार के दौरान बीजेपी महँगाई के खिलाफ देश में आंदोलन व प्रदर्शन करती थी, लेकिन आज की बीजेपी की नैतिकता समाप्त हो चुकी है। आज देश में महँगाई चरम पर है, सपा इसका पुरजोर विरोध करती है। बीजेपी की गलत नीतियों का विरोध करती है। उन्होंने कहा कि मीडिया टेलीविज़न में राम राज्य दिखाया जा रहा है, लेकिन गरीब की थाली महँगाई की मार से झेल रही है। 160 रुपए का टमाटर 600 रुपए की जगह 1200 रुपए का सिलेंडर का बीजेपी के नेता विरोध नहीं कर रहे हैं। वंदे भारत ट्रेन महँगे किराए की वजह से मध्यम वर्गीय परिवार के लिए नहीं है, इसके खिलाफ कोई बोलने वाला नहीं। बीजेपी सरकार में महँगाई, भ्रष्टाचार चरम पर है।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार में लगातार प्रदेश और देश ठगा छला जा रहा है। जब दूसरे लोगों की सरकार हुआ करती थी तो आज जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कई कैबिनेट मंत्री हैं, अगर किसी चीज़ का दाम बढ़ता था तो अपने गले में आलू, टमाटर, प्याज लगाकर, लटकाकर, माला बनाकर उसकी और सर पे सिलेंडर रख के प्रदर्शन करते थे। पूरे प्रदेश और देश में आंदोलन करते थे, महँगाई के खिलाफ आवाज़ उठाते थे और आज पूरे की पूरी भारतीय जनता पार्टी की नैतिकता मर गई है। आज जब पूरा देश और प्रदेश महँगाई से जूझ रहा है, आम जनता के ऊपर महँगाई की मार पड़ रही है, लोग परेशान हैं। गरीब आदमी के जो जो डेली कमाने खाने वाले लोग हैं, मध्यम वर्गीय लोग हैं, प्याज, टमाटर, सरसों का तेल और उसमें नमक डालकर सलाद बना लेते थे। लोग रोटी खा लेते थे उससे, गरीब परिवार के लोग। लेकिन आज टमाटर 170 180 रुपया किलो जा रहा है। प्याज महँगा है, सरसों का तेल महँगा है, दाल चावल आटा गेहूँ महँगा है, ईटा गिट्टी मोरंग बालू सरिया महँगा है, महँगाई चरम पर है। और लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कान पर जला भी जूं नहीं रेंग रही है। कोई भी भारतीय जनता पार्टी के नेता की नैतिकता आज नहीं जग रही है कि वो महँगाई के मुद्दे पर सवाल कर सके, महँगाई के मुद्दे पर देश के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री से प्रदेश के सवाल कर सके। आज इनका नैतिकता और जमीर खत्म हो गया है। समाजवादी पार्टी इस बात का पुरजोर विरोध करती है। समाजवादी पार्टी ने हमेशा भारतीय जनता पार्टी की गलत नीतियों, सिद्धांतों का विरोध किया है। आप सोचिए, आज गरीब मध्यम वर्गीय परिवार ठगे जा रहे हैं, लूटे जा रहे हैं।
उनकी थाली से भोजन खत्म करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। केवल भारतीय जनता पार्टी की सरकार मीडिया में, चैनलों में, जहां पर विज्ञापन दिया जा रहा है भारी भरकम, वहां पर दिख रहा है पूरा राम राज्य है। लेकिन ऐसा राम राज्य है कि गरीब की थाली से भोजन खत्म करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। ऐसा राम राज्य है। 170, 160 रुपया किलो टमाटर, किसी भाजपा के नेता के मुंह से आवाज नहीं निकल रही है। पाँच छह सौ का सिलेंडर बारह सौ रुपया पहुंच गया, भाजपा नेता के मुंह से आवाज नहीं निकल रही है। पेट्रोल डीजल महंगा है, आवाज नहीं निकल रही है। कोई ट्रेन चला दिया, पता लगा वहां से यहां तक का जो और गाड़ियों का किराया सौ दो सौ है वो आठ सौ रुपये है, लेकिन आवाज नहीं निकल रही कि मध्यम वर्गीय आदमी कैसे इसको भरेगा, कहां से पैसा लाएगा। आज हर तरफ महंगाई की मार है, लूट है, भ्रष्टाचार है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में लूट और भ्रष्टाचार चरम पर है। थाना, तहसील, अस्पताल लूट का अड्डा है, लोग परेशान हैं, लेकिन लोग बोलना नहीं चाहते। समाजवादी पार्टी ने हमेशा भारतीय जनता पार्टी के जुल्म, अत्याचार, महंगाई का विरोध किया है। आज पूरी समाजवादी पार्टी इस बात का विरोध करती है, टमाटर महंगा है, प्याज महंगी है, सब्जी महंगा है, आम आदमी का क्या होगा, गरीब मध्यम वर्गीय परिवार का क्या होगा, इसका जवाब भारतीय जनता पार्टी को देना चाहिए। समाजवादी पार्टी चाहती है गरीब मध्यम वर्गीय परिवार को सहूलियत मिले, अनाज सस्ता हो, सब्जी सस्ती हो, फल सस्ता हो, तेल सस्ता हो। आज भाजपा वाले अपना नारा भूल गए जो दीवारों पर लिखवाया करते थे, न रहेगी महंगाई की मार, न रहेगा भ्रष्टाचार। और आज जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, केवल महंगाई की मार और भ्रष्टाचार ही है, उसके अलावा कुछ दिखाई नहीं पड़ता। इसलिए हम कहना चाहते हैं अपने अयोध्या के लोगों से कि आपको केवल सपने दिखाएंगे, धर्म के नाम पर उलझाएंगे, धर्म के अलावा दूसरी कोई बात नहीं करेंगे, धर्म के नाम पर केवल आपको बांटकर आपके बेटों की नौकरी छीन रहे हैं, महंगाई की मार आपको दे रहे हैं, अस्पताल में दवाई आपको नहीं मिल रही है, हर तरफ लूट मची हुई है। अगर आप इससे निजात चाहते हैं तो आने वाले लोकसभा के चुनाव में साइकिल का बटन दबाइए और भारतीय जनता पार्टी को भगाने का काम करिए। जिस दिन आप भारतीय जनता पार्टी को भगा देंगे, उस दिन आप इस देश और प्रदेश से महंगाई को भगा देंगे। ये हम सारे लोग कहना चाहते हैं। महंगाई भगाना है तो भाजपा को हटाना होगा, और भाजपा को हटाएंगे तभी महंगाई खत्म होगी, तभी भ्रष्टाचार खत्म होगा, तभी लूट खत्म होगी, तभी थाना, अस्पताल, तहसील जो लूट का अड्डा है वो खत्म होंगे, कालाबाजारी खत्म होगी। अगर आज इन सब के देन कोई है तो केवल भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। इसके जिम्मेदार देश के प्रधानमंत्री और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, दूसरा कोई नहीं है। समाजवादी पार्टी महंगाई का पुरजोर विरोध करती है, इस लूट का विरोध करती है, बल्कि ये महंगाई नहीं है, ये सरकार द्वारा एक अघोषित लूट है।
जिसमें गरीब लोग, मध्यम वर्गीय परिवार के लोग, डेली कमाने खाने वाले लोग लूटे और ठगे जा रहे हैं, जिसका समाजवादी पार्टी पुरजोर विरोध करती है।
जेवी हेल्थ केयर अब ब्रजवासियों के लिए लेकर आया है हर प्रकार की चिकित्सकीय सुविधाएं, वो भी एक छत के ही नीचे। जयवंश हेल्थ केयर में मिलेंगी आपको एक्सरे की सुविधाएं, ईसीजी मशीन की सुविधा, पैथोलॉजी सुविधा, हृदय संबंधित बीमारी से जुड़ा हर इलाज, वो भी 24 घंटे इमरजेंसी सुविधाओं के साथ। जयवंश हेल्थ केयर, लाल चश्मा घर के सामने, भूतेश्वर रोड, मथुरा।